Hello everyone, welcome to Shiksha Vidhi. कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक हैं, कुशल मंगल है सब घर पे। आज आपके लिए मैं एक नई शुरुआत लेके आया हूँ। अभी जो टीसीएस पैटर्न पर एसएससी में जीके और ख़ासकर science की क्वेश्चन में जो बदलाव आया है स्टैटिक पैटर्न के हिसाब से, तो मैंने वैसी एक सीरीज़ पूरे डिज़ाइन की है, ये मेरी खुद की बनाई हुई सीरीज़। ये क्वेश्चंस कहीं पे अवेलेबल नहीं है। ऐसा नहीं है कि पुराने टाइम पे नहीं आए होंगे, बट ये कहीं टाइप्ड क्वेश्चन नहीं पड़े, मैंने खुद लिखे हैं, निकाले हैं अलग अलग डेटा। तो मैं ऐसे लगभग 200 प्लस क्वेश्चन आपको कराऊंगा, 15-15 क्वेश्चन की प्रॉब्ली 14 या 15 सीरीज बनाऊंगा। तो आज पहला पार्ट है उसका, ठीक है। आप इसे देखना, वीडियो को सब्सक्राइब करना, सॉरी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर ज़रूर करना ताकि ये सब यूज़ कर सके। लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से हम क्वेश्चन करके चलेंगे, थोड़ी सी आसानी रहेगी सब, ठीक है। चलो देखते हैं। First question is basic theory about the nature of matter was given by. पदार्थ की प्रकृति के बारे में आधारभूत थ्योरी किसने दी थी? तो जो मैटर, मैटर है इसको लेके कई सिद्धांत चलते आते हैं कि इसको भागों में बांटा जा सकता है, नहीं बांटा जा सकता। पहले बात करें तो महर्षि कणाद ने बहुत वर्ष पहले इंडिया के अंदर बताया था कि परमाणु तक के वो सिद्धांत लेके गए थे, पंचतत्व वाला, ठीक है। उसके बाद तो खैर जैसे जैसे रिसर्च एडवांस हुई, रदरफोर्ड का जो योगदान था बहुत यूज़फुल था। उसके बाद बोर मॉडल आया था, ठीक है, चैडविक के रोल। तो सबसे पहले जो बेसिक थ्योरी प्रोवाइड की थी, हालांकि उसमें बहुत कुछ मॉडिफिकेशन बाद में हुए, वो प्रोवाइड की थी डाल्टन ने, जॉन डाल्टन, ऑप्शन सी, ठीक है। जॉन डाल्टन की जो थ्योरी थी उसके अंदर हालांकि बदलाव बहुत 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 ज़्यादा हुए थे बाद में, बट इन्होंने एक इनिशियल स्ट्रक्चर बना के हमें दिया। याद रखना, जॉन डाल्टन ने सबसे पहले थ्योरी प्रोवाइड की थी। Lactometer works on dash principle. Lactometer रिक्त स्थान सिद्धांत पर कार्य करता है। लैक्टोमीटर क्या होता है? एक इंस्ट्रूमेंट है जो मिल्क की प्योरिटी को मेजर करता है, मिल्क प्योरिटी को, तो दूध की शुद्धता। कितना शुद्ध है ये मापता है। Aryabhata, Pythagoras, Henry Cavendish, Archimedes. तो आपका क्या आंसर होगा? अभिषेक और कोमल, एनीवन बता सकते हैं क्या करेक्ट आंसर होगा इसका? हेनरी कैवेंडिश टिक कर देंगे option C. Correct answer is Archimedes. Archimedes की वो कहानी तो सबने पढ़ी होगी ना, जो इनको राजा का मुकुट वाला सिद्धांत इन्होंने बनाया था कि वो उसके अंदर कुछ मिला रखा था आ, सोने के बजाय, और फिर ये जब डुबकी लगा रहे थे तब इन्होंने वाटर को बाहर निकलते हुए देखा, खुद के वेट के हिसाब से डिस्प्लेस करती है कोई चीज़, तो उस प्रिंसिपल में फिर इन्होंने ये बनाया। तो घृण्य के सिद्धांत बाद में इन्होंने दिए। इलेक्ट्रोमीटर भी जो है वो आर्किमिडीज के प्रिंसिपल पे काम करता है, राइट।
The third question is the process by which gases move across cell membrane. किस प्रक्रिया के माध्यम से कैसे कोशिका झिल्ली के आर पार गमन करते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये लैंग्वेज चेंज करके पहले भी आता रहा है। लैंग्वेज घुमा फिरा के आती है। तो बीस सेकंड का टाइम देता हूँ, जल्दी से आंसर बताओ। राइट अपने अपने आंसर कमेंट करें। केतन, गुड्डू, अभिषेक, क्लाउडिया, कोमल, एनीवन? अब इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? <clears throat> चलो आपका दिया टाइम अबाउट ओवर खत्म होने वाला है। कैसे, किस प्रक्रिया के माध्यम से गमन करेंगे are par? Correct answer is option B, diffusion. कोई आपसे अगर ये भी पूछ ले कि रेस्पिरेशन यानी कि श्वसन किस माध्यम से होता है, तो आंसर भी क्या है? डिफ्यूजन। डिफ्यूजन जनरली देखो क्या होता है, ये हमारी सेल है, सेल की मेम्ब्रेन में ऐसे छोटे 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 छिद्र बने होते हैं। मैं कलर चेंज, राइट, रेड कलर उठा लें। तो जब गैसेस, मान लो ऑक्सीजन की बात कर लेता हूँ, अंदर कंसंट्रेशन कम होती है और बाहर कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है, तो गैसेस हमेशा हाई कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन पर फ्लो करती है। हाई कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन पर गैसेस का फ्लो करना ही क्या कहलाता है? डिफ्यूजन कहलाता है, right. Next question is which connective tissue helps in the repair of other tissue. कौन सा संयोजी ऊतक अन्य ऊतकों के मरम्मत में सहायता करेगा? क्विकली दस सेकंड बहुत होते हैं वैसे जीएस के क्वेश्चन को आंसर करने में, तो क्विकली बताओ क्या आंसर है, कमेंट करो। संगम प्रेजेंट हो तो आंसर बताओ। एनी आइडिया? ये मैंने पढ़ाए हुए हैं बाकी सारे, ऐसा कुछ नहीं। The correct answer is areolar. इनके हिंदी नाम सबके सेम थे तो मैंने इसलिए लिखा नहीं। करेक्ट आंसर इज एरियोलर। जो आप एपिथेलियल टिश्यू पढ़ते हैं उसका सबसे कॉमन एग्जांपल क्या होता है? स्किन, जो कवरिंग टिश्यू हमारा वो एपिथेलियल। स्किन की लेयर पढ़ा रखा है डर्मिस, एपिडर्मिस, उसके बाद एरियोलर होती है, फेस कवर करती है लार्ज, और ये बाकी जितने भी ऊतक होते हैं उनकी मरम्मत में भी सहायता प्रदान करती है। एडिपोज के जस्ट ऊपर होता है ये, एडिपोज तो सारा फैट स्टोर करता है, हीट को रोक लेता है, और उसके ऊपर एरियोलर होता है, तो ये वो सारे इस रिपेयर में हेल्प करते हैं। <clears throat> Newton's first law of motion was based on whose experiment. Newton की गति का प्रथम नियम किसके प्रयोग पर आधारित? इसी टाइप के क्वेश्चन टीसीएस लगातार पूछ, राइट।
अब वो ये नहीं पूछ रहा कि न्यूटन का पहला नियम क्या था, चीज़ों को डिटेल में और स्टैटिक पार्ट से लिंक करके ज़्यादा पूछ रहा है। तो किसी का आइडिया कोई, क्या वो कोपरनिकस से लिंक था या चंद्रशेखर, जो भारतीय साइंटिस्ट जिन्होंने सन को लेके बहुत वाइटल कंसेप्ट दिए थे ब्लैक होल वाले, चंद्रशेखर, गैलीलियो या लियोनहॉक? न्यूटन का करेक्ट आंसर है बेटा इसका ऑप्शन सी गैलीलियो, इनके सिद्धांत पर आधारित। ठीक है, ये पूरा मैंने बताया भी हुआ है कि उन्होंने जो मार्बल की बॉल पे एक्सपेरिमेंट किया था, लेकिन वो इसको लो के अंदर बना नहीं पाए थे, डेथ हो गई थी। देन आ रही इसको न्यूटन ने कंक्लूड किया था। Brass is a mixture of, कांसा किसका मिश्रण है? लो quickly ten seconds, option A B C D क्या करेक्ट है? अभिषेक एनी आइडिया, क्विकली बताओ। Copper tin, copper zinc, zinc copper, zinc tin. Correct answer is option C, zinc and copper. जस्ता और तांबे का मिक्सचर होता है brass. The value of gravitational constant G was given by, तो कितनी होती है? Six point six six seven into ten raise to power minus eleven newton. Six point six six seven into ten raise to power minus eleven. जो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, जी स्मॉल जी होता है ना, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, वो अलग चीज़ है, उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। हम बात करते हैं कांस्टेंट ग्रेविटेशन की। जो भी दो ऑब्जेक्ट मास वाले हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे, वही ग्रेविटेशनल फोर्स है। दिया था न्यूटन ने, ग्रेविटी का पूरा कॉन्सेप्ट उनका दिया हुआ है। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं ऑप्शन ए टिक कर दूं तो आप गलत हैं। The correct answer is Henry Cavendish. Henry Cavendish सबसे पहले ये बताने वाले थे मान एग्जैक्ट कितना होगा, ध्यान रखना है, चेक मत करना। टेम्परेचर रेंज ऑफ मून, ये टीसीएस बड़ा मतलब ऐसे ऐसे फैक्ट उठा के पूछता जो मिलते ही नहीं है कहीं, मैंने निकाल दिया आपके लिए, प्लीज़, ठीक है, ध्यान रखना। चांद पर तापमान का स्तर क्या है? Correct answer is option B, minus एक सौ नब्बे से प्लस के एक सौ दस डिग्री सेल्सियस, क्योंकि एटमॉस्फेयर नहीं है तो बहुत हाई टेम्परेचर के अंदर वेरिएशन हमें देखने को मिलती है। ठीक है, चलिए, Neutron was discovered by electron, proton, neutron, बहुत रटा रटा क्वेश्चन है, ठीक है, डिस्कवरी पूछ रहे हैं ये लगातार, तो हमने भी डाल दी। बताओ न्यूट्रॉन की डिस्कवरी किसने की थी? नील बोहर, जिनका सबसे वाइटल मॉडल है, नील बोहर का मॉडल, ठीक है, या डॉल्टन जिन्होंने पहली थ्योरी दी थी, या फिर रदरफोर्ड जिनका सबसे रिमार्केबल कंसेप्ट था। क्या करेक्ट आंसर है? Correct answer is option C, James Chadwick. लायक को जल्दी जल्दी कमेंट किया करो।
James Chadwick. Fifth state of matter was based on whose theory? पदार्थ की पांचवी अवस्था किस वैज्ञानिक की थ्योरी पर आधारित थी? फिर कह रहा हूँ TCS pattern, latest pattern, static part, कोई कंसेप्ट नहीं, ठीक है। तो ऐसे ऐसे 200 क्वेश्चन निकालूंगा, पुराने नहीं होंगे, ज़बरदस्त होंगे सब। ठीक है, लाइक करना, शेयर करना, चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए देखते हैं पांचवी अवस्था किसकी थ्योरी पर आधारित थी। Fifth state of matter that is known as Bose Einstein condensate. आपको इसका नाम पता होना चाहिए, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, बीईसी। ये सत्येंद्रनाथ बोस की। बाद में आइंस्टाइन ने भी इस थ्योरी पे वर्क किया था। Which plant tissue has chlorophyll for emergency purpose? Very vital question, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा ऐसा पादप ऊतक है जिसके पास आपातकालीन स्थिति के लिए भी क्लोरोफिल होता है? क्लाउडिया बताओ बेटा, क्या आंसर करेक्ट होगा? आपने बायो पढ़ी है मुझसे, बताओ। पैरेन्काइमा या कोलनकाइमा? क्लोरनकाइमा या नन का ऑप्शन है, इसका मतलब स्क्लेरेन्काइमा भी हो सकता है। स्क्लेरेन्काइमा और प्रेजेंट होता है। क्या हुआ करेक्ट आंसर? ऑप्शन बी टिक कर दें सभी, right common. Correct answer is chlorenchyma, option. ये एक पैरेन्काइमा का ही पार्ट है, लेकिन वो पैरेन्काइमा जो इमरजेंसी में फोटोसिंथेसिस करेगा वो क्या कहलाएगा? क्लोरनकाइमा कहलाएगा। तो कभी कभार अगर ये पूछ लें क्लोरनकाइमा किसका पार्ट है, पैरेन्काइमा का पार्ट है। कोलनकाइमा के बारे में या किसी ऑप्शन के बारे में कुछ नहीं बता रहा, क्योंकि सारे ऑप्शन अलग अलग क्वेश्चन में आपको फिर आगे नजर आएंगे, इसलिए। Concept of atomic mass was given by, परमाणु भार का सिद्धांत किसने दिया था? रट लो, आएगा ये क्वेश्चन पक्का, पहले बता रहा हूँ, टीसीएस जरूर पूछेगी। परमाणु भार का सिद्धांत किसने दिया था? तो जो पहली थ्योरी आई थी मैटर को लेके, उसका सबसे रिमार्केबल कंसेप्ट था, ऐसे भी पूछ लेते। The correct answer is John Dalton, क्योंकि पहली थ्योरी जो थी वो जॉन डाल्टन ने दी थी, यही हमने आज पढ़ा था। तो बार यही पूछ लेते हैं जॉन डाल्टन की थ्योरी या बेसिक थ्योरी ऑफ नेचर, इसका सबसे रिमार्केबल कंसेप्ट क्या था? तो उसका आंसर क्या है? Atomic mass. The origin of species पुस्तक के लेखक कौन है, किसके द्वारा लिखी थी origin of species? Scientific books भी लिखना, अरस्तु जिन्होंने सबसे पहले क्लाइव किया, नील बोर जिन्होंने मॉडल ड्राइव किया था, डार्विन विकास का सिद्धांत या रॉबर्ट हुक सेल के बारे में बताया। करेक्ट आंसर क्या है? डार्विन। तुम लोग तो कमेंट करोगे नहीं, सोचा मैं ही बता दूं, ठीक है। Darwin is the correct answer, right. SI unit of work, चलो बताओ जल्दी से, कार्य का एसआई मात्रक क्या है? इतना उम्मीद करता हूँ सही आंसर देंगे इसका। बहुत सिंपल है, बहुत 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 सिंपल क्वेश्चन है ये, एसआई यूनिट ऑफ वर्क। लेकिन एसआई यूनिट हर रोज हम एक कवर किया करेंगे, राइट।
बताओ, दस सेकंड होने वाली है। न्यूटन, अरे नलायक न्यूटन कैसे हो गया? Joule, right answer is option C. Energy तो होता है work. Process of biogenesis involves, TCS की नज़र पड़ने वाली है, आज तक तो नहीं पूछा पर अब पूछेगा। बायोजेनेसिस का प्रोसेस, जिन्होंने मुझसे बायो पढ़ी है उम्मीद करता हूँ जल्दी से बताएंगे। जीवात जनन की प्रक्रिया में क्या सम्मिलित है? जीवात जनन की प्रक्रिया तो आपने पढ़ा होगा ना, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है सेल के अंदर, जो कि प्रोटीन और फैट की फैक्ट्री होती है। प्रोटीन प्लस लिपिड्स जब मिल जाते हैं तो ये बनाते हैं बेटा सेल मेम्ब्रेन। क्या बनाते हैं? मेम्ब्रेन, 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 कोशिका झिल्ली बनाते हैं ये, ठीक है। और वो कोशिका झिल्ली ही सारी लाइफ को, लिक्विड को प्रोटेक्ट करके रखती है। तो यही प्रोसेस क्या कहलाता है? बायोजेनेसिस। क्या कहलाता है? Biogenesis. Option B, cell membrane की जो फॉर्मेशन होती है किससे मिलके होती है? लिपिड और प्रोटीन से मिलके, राइट। लिपिड को फैट भी कहते हैं, आप ध्यान रखना, वसा ही है वो। आज का सेशन यहाँ पे ख़त्म होता है, अगला सेशन जल्दी अपलोड करूँगा। फिर से एंड में वही बात कह रहा हूँ, वीडियो को शेयर ज़रूर करना, लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, अपने फ्रेंड्स के पास पहुँचाना ताकि सभी इस लेटेस्ट पैटर्न का फ़ायदा उठा सकें। ये मेरी खुद की बनाई हुई सीरीज है, तो उम्मीद करता हूँ आप सब इसे शेयर करेंगे और अच्छा रिस्पॉन्स मुझे मिलेगा। Till then all the best to all of you, thanks for watching.